तुपुन समाचा नवसारी मा वर्सादना कारणे रोड रस्ता तेमज हाइवे पर मस्मोटा खाडा पड़ी गया छे नेशनल हाइवे 18 पर खाडा ना कारणे ट्राफिक जाम ना द्रश्चो जोवा मड़े हता लगबग एक किलोमेटर सुधी ट्राफिक जाम सर्जायो हतो सामनों करी रहा छे हाइवे ऑथुरिटी नी कामगीरी निश्वर देखाए रही छे तो वहां चालकों मा भारे रोज जुआ मड़ी रहो छे मुकुल वासनिक जी शक्ति सिंग गोहिल जी अमित चावडा जी दीपक बावरिया जी शेलेश परमार जी जगदीश ठाकुर जी सिदात पतेल जी आमी यागनिक जी लाल जी देसाई जी हिमत सिंग पतेल जी जिगनेश मेवानी जी इंद्रविजे जी इमरान केडवाला जी ललिद भाई लाला भाई पतेल जी मतलब हमारे सारे के सारे सीनियर नेता और हमारे प्यारे कार्य करता बबर्शे टाइगर आप सब का आप सब का यहां मैं बहुत दिल से स्वागत करता हूँ पार्लिमंट हाउस में आपने देखा होगा कि अजीब सी बात है बीजेपी की जो पूरी मुवम्मंट थी राम मंदिर की अयोदिया की मुवम्मंट थी सब्सक्राइब शुरुआत अडवानी जी ने की थि रत यात्रा हुई थी उसमें आपने अडवानी जी को रत पे देखा था कहा जाता है कि नरेंद्र मुदी जी ने उस यात्रा में अडवानी जी की मदद की थी इनकी शुरुवात वहां हुई राइट ठीक है रत्यात्रा चली और पार्लिमंट में मैं सोच रहा था कि उन्होंने राम मंदिर का इनागुरेशन किया और राम मंदिर के इनागुरेशन में अधानी जी दिग गए अंबानी जी दिग गए मगर गरीब व्यक्ति वहां कोई नहीं दिखा आपने देखा होगा टीवी भी देखा आपने अब उसका नतीजा बताता हूँ पार्लिमंट में मैं यहां बैठता हूँ यहां पे अयोधिया के एंपी बैठते हैं देखा आपने उनका चेहरा इंडिया गटबंदन के हैं है ना मैंने उनसे पूछा कि भाईया आप मुझे एक बात समझाओ यह बीजेपी ने अपनी पूरी पॉलिटिक्स अयोधिया की पॉलिटिक्स थी चुनाओ के पहले उन्होंने राम मंदिर का इनोग्रेशन किया राम भगवान को पॉलिटिसाइज करने की कोशिश की मीडिया में फैला दिया मैंने उनसे पूछा भाईया एक बात बताओ यह हुआ क्या कि उन्होंने राम मंदिर का इन्योग्रेशन किया और इंडिया गटबंधन अयोधिया में चुनाव जीत किया ये हुआ क्या और मुझे जवाब उन्होंने दिया मैं ये जवाब आपको देना चाहता हूँ उन्हेंने का राहुल जी मुझे पता लगया था तकरीबन छे महीने पहले मुझे पता लगया था कि मैं अयोधिया से लड़ूँगा और जिस दिन मुझे पता लगा उस दिन मुझे ये भी मालूम था कि मैं सिर्फ लड़ूँगा नहीं इंडिया गटबंधन अयोधिया से जीतने जा रहा है मैंने कहा कि आपको कैसे मालू पूरी देश में, मीडिया में, सब जगे राम मंदिर का इन्योग्रेशन हुआ तो आपको कैसे मालू उन्होंने कहा कि राउल जी जब मैं आयोधिया में लोगों से बात करता था तो मुझे आयोधिया के लोग सिर्फ दो तीन चीज़ें कहते थे पहली बात कहते थे कि आयोधिया में मंदिर बनाने के लिए क्लीन अप करने के लिए बहुत सारे लोगों से जमीन ली गई बहुत सारे लोगों की दुकाने घर तोड़े गए और आज तक जिन लोगों के घर चीने गए तोड़े गए दुकाने तोड़ी गई आज तक उनको नरेंद्र मोदी जी ने compensation नहीं दिया पहली बात जहां भी वो जाता था लोग उनसे कहते थे हमारी जमीन चीनी गई सरकार ने हमें मौावजा नहीं दिया दूसरी बात अयोदिया का international airport बना बड़ा airport जमीन किसकी गई अयोदिया के किसानों की जमीन गई आज तक उनको सही मौावजा नहीं मिला और तीसरी बात इन्होंने बताई मुझे तीसरी बात राहूल जी अयोदिया की जनता को बहुत गुस्सा आया जब उन्होंने देखा कि राम मंदिर के inauguration में अयोदिया का एक भी व्यक्ती नहीं था ये कारण थे मगर मैं आपको ये काहनी क्यों बता रहा हूँ क्योंकि जो movement अड़वानी जी ने चालू की थी उस movement को जो जिसका center अयोदिया था उस movement को इंडिया गडबंदन ने अयोदिया में हरा दिया है बहुत बड़ी बात कह रहा हूँ मतलब इनका पूरा जो center था वहाँ पे हमने आप जैसे कार्यकरताओं ने Congress Party के कार्यकरताओं ने और आप जाके पूछिए वहाँ पे समाजवादी Party के किसी भी नेता जे पूछ लीजिए और वह आपको बताएगा कि Congress Party का कार्यकरता बबबर शेर जैसे हमारे साथ खड़ा हो गया था एक इंच पीछे नहीं हटा तो अयोधिया में Congress Party ने इंडिया गडबंदन ने इनको हराया है तो अगला step क्या है अब इन्होंने क्या किया अच्छा अंदर की बाद बताता हूँ अब यहां आया हूँ परिवार से बात हो रही तो अंदर की इंसाइड ट्रैक बता देता हूँ इंसाइड ट्रैक है उसी MP ने बताया राहुल जी यहां पे तीन बार सर्वे हुआ था नरेंद्र मोदी जी वारा नसी से नहीं लड़ना चाते थे नरेंद्र मोदी जी अयोदिया से लड़ना चाते थे उनके सर्वेर आए तीन बार आए नरेंद्र मोदी जी आए और सर्वेर ने उनको कह दिया नरेंद्र मोदी जी अगर आप अयोदिया से लड़ेंगे आप अयोदिया में हारेंगे आप अयोध्या में मत लड़िये, क्यूंकि अगर आप लड़िये आपका राजनेतिक करियर अयोध्या में खतम हो जाएगा इसने अयोध्या से नहीं लड़े, वारनसी से लड़े और वारनसी में हमने एक दो चोटी गलती कर दी, नहीं तो यहां उनको निपट लेते हैं मतलब आप देखिए अयोधिया में उनी के लोगों ने उनसे कहा कि हारो गए और काशी में कितने से जीते एक लाख वोट से जीते मतलब जान बचा के निकले हैं सचाईये जैसे मैंने पारलिमंट हाउस में कहा हमारा काम यह जो लगा रखा है मैंने आज यह जो चिन लगा रखा है इसको क्या ऑबेमुद्रा कहते हैं यह आपका चिन है इसको मत आप आप आज वापिस जाओगे अलग-अलग धर्म के लोग हो आप हर धर्म में ये चिन आपको दिखाई देगा गुरु नानक जी की फोटो देखिए महवीर की देखिए, बुद्धा की देखिए इसलाम में भी जैसे मिने पार्लिमेंट में कहा दुआ मांगी जाती है, दोनों हाथ से ऐसे मांगी जाती है आप शिव जी की फोटो देखिए, उसमें आपको ये दिखाई देगा और इसका मतलब है डरो मत, डराओ मत और मैं आपसे यहां कहने आया हूँ इन्होंने आपके ऑफिस पे आपके कार्यकरताओं पर आकरमन किया है अब आपको डरना नहीं है, डराना नहीं है इन्होंने हमारे ऑफिस पे धमका कर, ऑफिस को तोड़ कर हमें चैलेंज दिया है चैलेंज क्या है? गुजरात के चुनाओं में मैं आपको बता रहा हूँ हम सब मिलकर इनको गुजरात में हराने जारे हैं जो हमने कह और लिखके ले लो लिखके ले लो Congress Party कि जो आत्मा है वो गुजरात के चुनाओं में लड़ेगी और नरेंद्र मोदी और BJP को गुजरात में जैसे हमने अयोदिया में हराया है वैसे ही हम गुजरात में इनको हराने जा रहे हैं कौन हराएगा हमारे लीडर हराएंगे हमारे बबर्शे टाइगर हराएंगे आपको आप देख रहे हो मैं बता रहूँ आपको देखो 50% आप में से लोग 50% आप क्या सोच सकते थे मैं आपको पूछता हूँ आप क्या सोच सकते थे चुनाव से पहले आप सोच सकते थे कि अयोदिया में BJP हारेगी आप सोच सकते थे कि नरेंद्र मोदी जान बचा के निकलेगा मतलब मार्जिन ऐसे तुक्के से निकलेगा सोच सकते थे मैं आपको बता रहा हूँ जैसे योदिया में हारे वैसे यहाँ पर हारने जा रहे है आपको सिर्फ एक बात बुलनी है आपको डरना नहीं है बिना डरे अगर आप बीजेपी से लड़ गए चाहे आप किसान हो, मजदूर हो, छोटे वियापारी हो अगर गुजरात की जनता बिना डरे लड़ गई बीजेपी सामने नहीं खड़ी हो पाईगे दूसरा उधारन देता हूँ आप कॉंग हो जानते हो हमारी पार्टी में कोई डरता है कैसे मालूम कैसे मालूम हमारी पार्टी में दिल से बात कर देते हैं बड़ा सा बड़ा हो, राहूल गान्दी हो हमारे पार्टी के लोग कहते है मुझसे कहते हैं मेरे कमरे में आके कहते हैं राहूल जी ये जो आपने किया हमें अच्छा नहीं लगा कहते हैं मैं बता रहा हूँ आपको और मैं कहता हूँ आपने सही बोला इस बार मैंने ऐसे नहीं करना था जो आप बोल रहे हो वैसे करना था हम ड़ते नहीं है ना हमारे कार्य करता हमें बोलने से ड़ते हैं ना हम अपनी कार्य करता की बात सुनने से ड़ते हैं ना हमारा कार्य करता हम से ड़ता है अब देखिए मैं आपको reality बता रहा हूँ BJP में नरेंद्रमोधी बैटे हैं उनकी पुरी टीम बैठी है उनके सामने मैं आपको internal बात बता रहा हूँ उन मेंसे कोई नरेंद्रमोधी को नहीं चाहता मगर कोई नहीं चाहता मतलब पुरी leadership team देख लो आगे बैठी है मैं बता रहा हूँ आपको अंदर की बाद बता रहा हूँ, इंसाइड ट्राइक दे रहा हूँ, कोई नहीं चाहता मगर दम नहीं है, डरते है अगर नरेंद्र मोदी जैसा लीडर कॉंग्रेस पार्टी में होता पूरी कॉंग्रेस पार्टी खड़े हो जाती कहते हैं नहीं हम डड़ते नहीं हैं हटो यहां से मकर उनकी पार्टी हमीनिए हैं उनके कारे करताओं में डब नहीं है आप देखो ना एक आदमी घड़ा वहां पे सब के हवा निकल गई मतलब हम ड़ते नहीं है, हटो यहां से मगर उनकी पार्टी में धमी नहीं है उनके कारे करताओं में धम नहीं है आप देखो न, एक आदमी घड़ा वहां पे सब की हवा निकल गई मतलब कारे करताओं की हवा निकल गई RSS की हवा निकल गई, सारे leaders की हवा निकल गई सच बोल रहा हूं न और हमारे मतलब छोटा सा छोटा कारे करता होता है, tiger होता है आता है, Congress President के सामने आता है राहूल गांदी के सामने आता है, कहता भया मेरे दिल में ये बात है, आपको ये ना लगे मैं तो बोल रहा हूं तो ये है Congress Party अंग्रेज़ों के साथ ये खड़े हो गए थे, सारे के सारे RSS वाले हम लड़े थे हम लड़े थे हमने कहा देश से हमने कहा था डरो मत, डराओ मत, हमने कहा था BJP के लोगे ने हाथ जोड़के कहा था बैया डर गए हम, जो करना है कर लो तो आप अपनी हिस्ट्री समझो जो डर की भावना होती है न वो आप में नहीं है, उनमें है और इसी के कारण मैं आपको बता रहा हूं Congress Party गुजरात में जीतेगी और गुजरात से ही नहीं Congress Party बनेगी क्योंकि Congress Party मैं गहरी बात बोल रहा हूं मैं ऐसी आलतु-फालतु बात नहीं करता हूं देखिए Congress Party बनी कहा थी मतलब हमारे जो सबसे बड़े नेता थे जिन्होंने रास्ता दिखाया था आप क्या सोचते हो जब यहां अंग्रेज राज करते थे क्या डर नहीं था गुजरात के वियक्ति ने कहा था महात्मा गांदी ने देश को कहा कि देखो डरो मत डराओ मत और आज गुजरात से शुरू हुई थी और आज अगर कॉंग्रेस पार्टी है तो वो पार्टी वो भावना वो सोच गुजरात से शुरू हुई थी इसलिए जब इनोंने हमारा ओफिस तोड़ा मैंने सोचा भईया मौका मिल गया अब हम इनको सबब सिखाएंगे जैसे इनोंने हमारा ओफिस तोड़ा वैसे ही हम उनकी सरकार को तोड़ने जा रहे हैं अच्छा अब मैंने दरोमत की बात करी मगर एक शिकायत भी है एक शिकायत भी है ये भी नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी गुजरात में कमिया नहीं है ये कहना पड़ेगा कहना पड़ेगा कमी क्या है एक कार्यकरता ने मुझे बहुत अच्छी तरह बताया कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरता ने राहूल जी कहता है मुझे राहूल जी ये कॉंग्रेस पार्टी में एक मुश्किल है दो तरीके के घुड़े होते है एक रेस का घुड़ा होता है दूसरा शादी का गोड़ा होता है ये आप कभी-कभी Congress Party क्या करती है RACE के गोड़े को शादी में बेज देती है और शादी के गोड़े को RACE में लगा देती है तो उसने कहा ये आप बंध करा दीजिये RACE के गोड़े को आप RACE दोड़ाईए और शादी के गोड़े को आप शादी में बेजए तो ये हमें गुजरात में करना है जो रेस का गोड़ा है जो त्यार है दोड़ने के लिए त्यार है उसको रेस में लगाना चाहिए और जो हमारे शादी के गोड़े हैं जो है वो है उनको हमें शादी में बराद में नचा देना चाहिए तो अब मेरा कहना है कि ये काम सीरिसली करना है हम पिछले चुनाओं में आप भी जानते हो मैं भी जानता हूँ कि हम बीजेपी से पिछले चुनाओं में नहीं लड़े थे ठीक से नहीं लड़े थे उससे पहले चुनाव में 2017 में हम तीन महीने कहलो चार महीने कहलो चार महीने तीन महीने हम लड़े और नतीजा आपने देखा आपने देखा गुजरात के सीनियर नेताओं ने मुझे बस में कहा मैं बता रहा हूँ आपको इंसाइट ट्रैक मुझे बस में कहा कि राहुल जी गुजरात में हमें 40 सीटे मिलेंगी मैंने उनसे कहा 40 नहीं हम चुनाव जीतने जा रहे हैं और 16 सीट से हम चुनाव हारे हैं अब 3 साल है तीन महीने में हम फिनिश लाइन तक पहुँच गए थे तीन साल में हम फिनिश लाइन को मतलब उदर पीछे छोड़ के निकल जाएंगे हम मैं आपको यहां कह रहा हूँ कि आप लोग गुजरात में कितने साल बाद तीस साल हो गए तीस साल हो गए मैं आपको बता रहा हूँ मानो ना मानो आप मेंसे 50% अभी मान रहे हैं और 50% कह रहे नहीं भईया नहीं होगा जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ आप लड़ जाओ और यह बागी 50% बैठे हैं उनकी माइंड बदल दो नई अपार हो जाएगी सरकार बन जाएगी और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि AICC की टीम राहूल गांदी मेरी बहन सारे के सारे सिनियर लेडर आपके साथ यहां कड़े होंगे आपके साथ मिलकर इनकी सरकार को तोड़ेंगे आपने बहुत सहा है बहुत लाटियां खाई है बहुत अपमान हुआ है आपका गालिये खाई है आपने अब बहुत हो गया अब इनको हमें सबक सिकाना है और हम इनको हराने जा रहे हैं और और नफरत से नई महबत से मुहपत से आप देखना मुहपत से हम इनको हराएंगे कैसे क्योंकि नरेंद्र मोधी जी का जो विजन था वो गुबारा जो था वो फट गया है पटाक से वो फट गया है आप सोचिए पार्लिमेंट आउस में नरेंद्र मोधी वहाँ बैटे में है और मैंने प्रधानमंत्री जी उनके सामने कहा कि नरेंद्र मोधी जी आप एक व्यक्ति भी नहीं कह सकता हूँ पता नहीं आप क्या है क्योंकि आप नहीं कहा कि मैं नॉन बायोलोजिकल हूँ मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ और मेरा मेरा सीधा direct connection है इश्वर से अरे भाईया आपका direct connection है इश्वर से तो ऐयोधिय कैसे हार गए कैसे हार गए तो हमारे प्रधान मंतरी सोचते हैं कि बाकी सब लोग बायोलोईकल गुजराद की जनता बायोलोजिकल गांदीजी बायोलोजिकल हिंदुस्तान के किसान, मजदूर सब लोग बायोलोजिकल और नरेंद्र मोदी नॉन बायोलोजिकल स्पीकर जी ने, स्पीकर सर ने मुझे कहा, ऐसे मत बोलिये मैंने का मैं थोड़ी बोल रहा हूं ये तो प्रधान मंतरी बोल रहे थे मैं तो उनकी बात कर रहा हूँ स्पीकर बिलकुछ चुप हो गए बात तो सही है बात तो सही है ये राउल गान्दी के शब्द थोड़ी है ये तो इंदुस्तान की प्रधान मंत्री के शब्द है नॉन बायोलोजिकल अब सोचिए वो व्यक्ति जो अपने आपको नॉन बायोलोजिकल समझता है और देश की जनता को बायोलोजिकल समझता है कि मतलब मैं यहाँ और बाकी जनता वहाँ वो गुजरात को विजन कैसे दे सकता है जो किसानों का दर्द नहीं समझ सकता मजदूरों का दर्भ नहीं समझ सकता Diamond Industry में जो काम करते हैं उनका दर्भ नहीं समझ सकता Non-Biological वियक्ति वो गुजरात को कैसे रास्ता दिखा सकता है नहीं दिखा सकता तो अब आपका काम है गुजरात को विजन देना गुजरात के युवाओं को किसानों को, मजदूरों को, माताओं, बेहनों को विजन देना, कि भाईया हम आपके लिए ये करने जा रहे है आपने हमारा मैनिफेस्टो देखा, हिला के रग दिया था PGP को आपने देखा वैसा मैनिफेस्टो बनाना है गुजराइट के लिए गुजराइट की जनता से मिलकर एक लाक लोगों ने हमारा मैनिफेस्टो बनाये था वैसे ही हम गुजराइट में लाकों लोगों से पूछ कर अपना मैनिफेस्टो बनाएंगे गुजराइट को विजन देंगे और फिर चुनाओ पूरा दम लगाके लड़ेंगे और यहां इनकी जो सरकार है उसको तोड़के हटपपरे कर देंगे आप सब का दिल से धन्यवाद आकरी बात मैं कहना चाता हूँ यहां जगनात यात्रा हुरी है आप सब को और जो यात्रा में भाग लेंगे आप सब को शुब कामनाई देना चाता हूँ और दिल से दिल से प्यार देना चाता हूँ आप सब का दिल से धन्यवाद नमस्कार जेहन अभे मुद्रा गरो मत गराओ मत